Hey guys welcome back to the OptinX Crypto Daily. Bitcoin की एक अपडेट में हम लोग आ गए हैं वापस से फिर से, और ethereum और bitcoin दोनों को कवर करेंगे। आज जो bitcoin की अपडेट है वो आप लोग जैसा कि जानते हो महा अपडेट होगी, और आज हम देखेंगे वीकली, डेली, चार घंटे का टाइम फ्रेम तीनों कवर करेंगे। उसके बाद हम पंद्रह मिनट में भी अगर समय बचेगा तो हम उसको कवर करेंगे। तो इसी के साथ अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो मेक श्योर करें आप डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन अप करें। वहाँ पर आपको पिछले कुछ दिनों में पप्स की जैसे कि कॉल थी वो ढाई डॉलर पे दी थी, ऑल्दो हमारे चैनल पे पहले भी बताया गया है, बट पप्स ने कल देखो क्या विक मारी है, बारह सौ चौदह परसेंट की विक मारी है। I don't know ये फिल होगी कि नहीं, लेकिन अभी करेंटली पप्स हमारे इस रीजन से जो पर्पल रीजन ड्रॉ किया था कि यहाँ एक्यूमुलेशन हो रहा है, वहाँ से अगर हम देखें तो एक सौ तिरसठ परसेंट अप है, यानी one sixty three percent up है। अगर आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन करते हो तो आपको बहुत सारे फ़ायदे इन फ्यूचर मिलेंगे। तो thank you so much for watching in this video. अब देखते हैं bitcoin की अपडेट, ठीक है। सबसे पहले bitcoin का ये जो मैंने चार्ट खोला हुआ है, ये मैंने खोला हुआ है, इसको ड्रॉ बंद कर देता हूँ और मैं खोलता हूँ सिर्फ और सिर्फ वीकली, ठीक है। ये हमारा वीकली bitcoin का आउटलुक है। हम वीकली में मार्केट को देखेंगे क्या कर रही है। जब हम वीकली में देखते हैं तो हमें एक इंटरेस्टिंग चीज़ मिल गई कि ये वाली जो बुल मार्केट सपोर्ट बैंड है उसके ऊपर हमने क्लोजिंग करी। लास्ट टाइम bitcoin की जब मैंने ऐसी अपडेट बनाई थी महा, तो मैंने आपको बताया था कि भाई इसके ऊपर सस्टेन करना बहुत इंपॉर्टेंट है और कई कई दिन अगर हम क्लोजिंग कर देते हैं ऊपर तो और अच्छा होगा। तो क्लोजिंग तो हम लोग कई कई दिन कर रहे हैं, प्लस सब अच्छी कैंडल्स बना के कर रहे हैं। तो अच्छी कैंडल्स के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो बुल मार्केट सपोर्ट बैंड से हम कितना ऊपर हैं, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अप हैं चार परसेंट या पाँच परसेंट मान लो। और लास्ट टाइम जब हम अप आए थे तो ऑलमोस्ट हम गए थे अप सिक्स परसेंट गए थे, ठीक है। इससे पहले अगर हम बात करें तो हम लोग ज़्यादा गए नहीं थे, सस्टेन ही नहीं किया था, दो परसेंट गए थे, ठीक है। तो मेरे अकॉर्डिंग मुझे लगता है कि ये थोड़ा हेल्दियर मूव है, बट हमें कुछ की फैक्टर्स देखने ज़रूरी हैं जो इंपॉर्टेंट है, जो बताते हैं कि भाई मार्केट में कुछ लोगों की अनइंटरेस्टिंगता दिख रही है, यानी कि वो लोग अनइंटरेस्टेड हैं इस प्राइस पॉइंट पे। अब बताता हूँ क्यों, ठीक। पहले आपको देखो यहाँ पर bitcoin ने बुल मार्केट सपोर्ट बैंड के ऊपर है तो मतलब बुलिश है। ये सिंपल क्लियर कट ट्रेंड होता है वीकली का, ठीक है। ये हमारी वीकली का चार्ट है, इसमें देखो इसने वीकली तीन कैंडल बना दी हैं, तीन कैंडल है और मैसिव अपसाइड आएगा, मैसिव अपसाइड आएगा जब ये ब्रॉडनिंग वेज जो टूटेगी, जिसको हर कोई बात कर रहा है अपेरेंटली, तो इस ब्रॉडनिंग वेज के टूटने के बाद हमें मिनिमम गारंटीड जो मिलने वाला है वो आठ परसेंट का मूव मिलेगा seventy three eight eighty one तक का, यानी ये वाले हाई को टारगेट तो हम कर ही सकते हैं, ये मिनिमम हमें मिलेगा, ठीक है। एक होता है ना कि ब्रेकआउट के बाद मिनिमम टारगेट कितना मिलेगा, तो वो seventy three eight eighty one का है। और ये ब्रेकआउट कब होगा, जब हम sixty eight thousand two hundred के ऊपर आ जाएंगे, क्योंकि वही एक एरिया है जो अभी बना हुआ है, ठीक। इसके बाद हमने वीकली की बात कर ली, वीकली बुलिश है, वीकली में सब बढ़िया है, हम ब्रॉडनिंग वेज के अपर ट्रायंगल ट्रेंड लाइन के अराउंड आ रहे हैं, तीन बार टच करके रिजेक्ट कर चुके हैं, क्या चौथी बार तोड़ेगा कि नहीं ये हमें देखना होगा, ठीक है। अब हम वीकली को हटा देते हैं, हम डेली की लाइन्स के ऊपर चलते हैं। Let's focus on the daily time frame और बुल मार्केट सपोर्ट बैंड को भी बंद कर देते हैं। जब हम डेली टाइम फ्रेम में आते हैं तो हमें यहाँ पर एक और चीज़ देखने की ज़रूरत है, वो ईएमए है, ठीक। जब हम ईएमए को देखते हैं तो हमें यहाँ पर डेली की कुछ ईएमएस दिखती हैं जिनके हम ऊपर आ गए, दैट मीन्स कि in a clear cut up trend में हम लोग हैं। पिछली बार की तरह फेक आउट अब तक नहीं आया है, अब तक नहीं आया, इसका मतलब ये नहीं कि आगे नहीं आएगा। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि bitcoin यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट एरिया के ऊपर आ गया है, जो मैंने आप लोग को बताया था क्लेम करना बहुत ज़रूरी है, यानी ये वाला पैंसठ के का एरिया, ठीक है। पैंसठ के का एरिया यहाँ पर भी सपोर्ट लिया था, यहाँ पर भी सपोर्ट लिया था, यहाँ पर फॉल आया था मैसिव, ठीक है। तो इसलिए मैंने आपसे बोला था पैंसठ के का एरिया इंपॉर्टेंट। और यहाँ पे इस कैंडल में मैं आपको अपने टेलीग्राम पे बता चुका था कि भाई मार्केट में ये जो रिजेक्शन बार बार इस एरिया से हो रहा है ये बुलिश है, इसके जस्ट बाद कोई इंगल्फिंग बनने के चांसेस है और अगले दिन ही इंगल्फिंग कैंडल भी बनी है, उसके ऊपर भी आ गए, ठीक। अब देखिए डेली में आउटलुक में आपको सिंपल समझ में आ रहा हो क्या रास्ता समझ आ रहा है, यानी अगर आप ट्रेडिशनल थ्योरी से जाओ तो ट्रेडिशनल थ्योरी से देखोगे तो आपको ये रेड बैंड का एक रीटेस्ट मिलना चाहिए, ठीक है, क्योंकि हमने ब्रेकआउट किया है और ब्रेकआउट किया है कि इंपॉर्टेंट एरिया के अराउंड से, तो मेरे ख्याल से कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर बन रहा है, यहाँ पे फॉर्म हो रहा है, रेड एरिया से हम करेंगे, उसके बाद हम कंटिन्यू करेंगे एटलीस्ट टिल 70,081 तक, या पहला टारगेट होगा 68,000 का। ये बात मत भूलना क्योंकि ये वाला हाई भी इंपॉर्टेंट है। तो ये दो टारगेट आपको bitcoin के अंदर मिल सकते हैं। अगर आपको लॉन्ग की पोजीशन क्रिएट करनी है तो आप लॉन्ग की पोजीशन किस तरह क्रिएट करोगे मैं बताता हूँ। यहाँ नीचे क्रिएट करोगे, आपका टारगेट अराउंड सात परसेंट का bitcoin में रहेगा, आपका एसएल जो है जस्ट इसके नीचे रहेगा, तीन परसेंट का रहेगा, तो आपकी टू इस टू वन की एक ट्रेड बन जाएगी, ठीक है। ऑलमोस्ट ये बन जाती है आई गेस, हाँ टू इस टू वन की ये ट्रेड बन रही है आपकी, अच्छी खासी ट्रेड आपकी एक bitcoin के अंदर हो सकती है, ठीक है, अगर आप इसमें बेट लेना चाहते हो तो। इसके बाद अगर हम बात करें bitcoin अगर नीचे आता है और इसके नीचे आ जाता है, मतलब पैंसठ के मान लो सिक्सटी फोर के के नीचे, तो हमें एक रीटे, रीटेस्ट ऊपर की ओर मिलेगा जहां पे हम शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी क्रिएट कर सकते हो। शॉर्ट हमें मिनिमम मिलेगा वही सिक्सटी वन, सिक्सटी टू के, के एरिया के अराउंड। क्यों? क्योंकि वो भी एक ऐसा एरिया है जो अनटेस्टेड रह गया है, मतलब हम वहां से निकल आए सीधा सीधा, बट हम वहां वापस नहीं आए, तो इसलिए शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी तब बनेगी जब नीचे क्लोजिंग कर देता है। और शॉर्ट की ट्रेड का मैं आपको आइडिया देता हूँ, तब लेना जब शॉर्ट का आपको बन जाए। हाई के ऊपर एसएल रखा अपना, शॉर्ट की ट्रेड एटलीस्ट सिर्फ छोटी सी मिलेगी, पाँच परसेंट का मूव, चार परसेंट का मूव आपको शायद नीचे की ओर मिल सकता है, ठीक है। इस तरीके का मूव मिलेगा अराउंड मिलता है इसमें रेशियो तीन परसेंट ऊपर चार परसेंट नीचे, इसमें वन पॉइंट फाइव नाइन का मिलता है। जो प्रॉफिटेबल ट्रेड है वो मुझे अपसाइड की लग रही है, इसलिए दोनों तरह के रास्ते अपनाना, दोनों तरह के रास्तों को याद रखना, ठीक है। ये हमारी डेली की एक कैंडल होगी। इसके बाद अगर हम डेली को ऑफ कर दें और इस रेक्टेंगल को डेली में ही डाल देते हैं भाई और इसको ऑफ कर देते हैं, ठीक। जब हम डेली को ऑफ कर देते हैं तो हमें यहाँ पर इस तरीके का एक स्ट्रक्चर मिलता है। ये डेली के बाद अब हम देखेंगे चार घंटे के स्ट्रक्चर को, ठीक है। Let's go.
चार घंटे में हम लोग आए, चार घंटे में हमें दिखता है कि bitcoin जो है जब से इसने ट्रेंड अपना फ्लिप किया था बुलिश इस सिंगल कैंडल में, इस ग्रीन वेक्टर कैंडल में, तब से bitcoin बुलिश है 58 के से। और उसके बाद नीचे आया, यहाँ पर आया, टाइम स्पेंड किया जो कि बेरिश था, ठीक है। यहाँ पर मैंने आपको शॉर्ट की कॉल भी दी विद छोटा सा एसएल और वो एसएल हिट हो गया। बट अच्छी बात यह कि हमने उसके बाद लॉन्ग की कई कॉल्स ली और ऑल्ट्स में अच्छा पैसा बनाया। उसके बाद देखें रीटेस्ट मिला ईएमए का, उसके बाद से हम ट्रेंड सिर्फ अपवर्ड ही लेके जा रहे हैं, यानी यहाँ से ऊपर गए, फिर ऊपर गए, फिर हमने रीटेस्ट मारा, फिर ऊपर गए, फिर ऊपर गए, फिर इस येलो एरिया पे आए, फिर ठीक है। अब bitcoin में जनरली ट्रेंड को राइड करने वाली ट्रेड कैसे बनती है, मैं आपको एक सिंपल सी ट्रेड समझाता हूँ। आप अगर ट्रेंड राइड वाली ट्रेड लेना चाहते हो तो जो सबसे नियरेस्ट ईएमएज है ट्वेंटी और फिफ्टी, इनको आप लेके चलो कि आपकी ट्रेंड गिवर हो गई, ठीक है। इसके अलावा जो एसएल लेके चलना है वो आपको नीचे लेके चलना है ब्लू वाली लाइन पे, या फिर ब्लू वाली या व्हाइट वाली पे, ठीक है। तो अगर जैसे आपकी ट्रेड इस तरह से है, थोड़ी देर बाद आप प्रॉफिट में आ गए, आप अपनी ट्रेड को वही रखो, आप अपने एसएल को ना इस व्हाइट वाली के नीचे लाते रहो, ठीक है। फिर प्राइस ऊपर जाता रहेगा, एसएल को अपनी जो है व्हाइट वाली के नीचे लाते रहो, लाते रहो, लाते रहो, आप एटलीस्ट कम से कम ट्रेंड का पूरा मजा ले पाओगे, ठीक है। ट्रेंड का पूरा मजा आपको मिल जाएगा इस तरीके से ईएमएस की मदद से अगर ट्रेड करना है तो, ठीक। इसके बाद अगर हम बात करें इस तरीके के स्ट्रक्चर की चार घंटे में, तो हमें यहाँ पर एक वॉल्यूम में एक इंटरेस्टिंग चीज ये दिखती है कि ग्रीन वॉल्यूम हमें यहाँ पर इस कैंडल के अंदर दिखा था चार घंटे के अंदर, यहाँ पर जो आया था मूव, उसके बाद एक हेल्दी रिट्रेसमेंट तो बना होगा, ठीक है। हेल्दी रिट्रेसमेंट, रिट्रेसमेंट जो है वो पेंडिंग है, क्योंकि मार्केट कहीं ना कहीं यहाँ पे बावन हज़ार से डायरेक्ट उठती जा रही है छाछठ हज़ार चार सौ पचास तक, और इसके अगर फिफ्टी परसेंट एरिया देखें तो fifty nine three eighty nine आता है। क्या हम वहाँ तक आएंगे? उसके लिए हमें यहाँ पे लास्ट वाले प्रायर को लेना होगा, उससे हम लोग देखेंगे तो उससे हमें एरिया मिलता है सिक्सटी वन नाइन हंड्रेड का, जो कि कोइंसाइड करता है हमारी मेजर डेली की थ्योरी के साथ। तो कहीं ना कहीं अगर मार्केट सिक्सटी फोर के के नीचे आती है, आपकी थीसिस तैयार है कि भाई मार्केट सिक्सटी वन फोर हंड्रेड आना चाह रही है, सिक्सटी वन नाइन हंड्रेड आना चाह रही है, इस लाल डिब्बे के पास आना चाह रही है, आपकी थ्योरी बन गई, ठीक। अब आपको किस तरह ट्रेड लेना, मार्केट नीचे आके चौंसठ के के नीचे क्लोजिंग करती है, ईएमएस भी नीचे ब्रेक डाउन हो जाएंगे, ठीक है। पैंसठ के इस येलो वाली ईएमए के नीचे अगर हम आ जाते हैं तो हम यहाँ पर बेरिश हो जाएंगे। फिर उसके बाद हम व्हाइट वाली ईएमए को टारगेट कर सकते हैं sixty one three hundred something like that पे वो रुकी हुई है, ठीक है। तो वहां तक की आपकी एक शॉर्ट ट्रेड बनेगी। अब लॉन्ग की ट्रेड कैसे बनेगी, जब आपको यहाँ पर एक अच्छी ग्रीन कैंडल मिले जो इसके ऊपर आ जाए सिक्सटी सिक्स फोर हंड्रेड के ऊपर आती, तो आप ट्रेड राइड कर सकते हो sixty eight thousand one hundred four तक का, ठीक है। तो ये आपकी एक लॉन्ग साइड की ट्रेड बनेगी जो अच्छी खासी आपको ऊपर की अपसाइड दे सकती है, ठीक है। ये हमारे चार घंटे का हो गया, ये हमारा उसका भी हो गया। अब हम लोग बात करेंगे यहाँ पर पंद्रह मिनट में टाइम फ्रेम में, पंद्रह मिनट में अगर आप व्यूज, वीडियो देख रहे हो, ठीक है, ठीक है। तो पंद्रह मिनट में बात करें तो भाई हमने जब से यहाँ पर सिक्सटी थ्री के को जब से ऊपर किया तो हम व्हाइट वाली लाइन के नीचे नहीं आए। व्हाइट वाली लाइन ने हमेशा सपोर्ट दिया है। देखो ईएमए जो है दो सौ ईएमए पंद्रह मिनट में, मैं हमेशा से बताता आ रहा हूँ कि पंद्रह मिनट में दो सौ ईएमए बहुत अच्छा वर्क करती है, इसको लेकर ट्रेड ले सकते हो। इसके ऊपर है तो लॉन्ग करते जाओ, ठीक है। अभी हम लोग ऊपर ही हैं, नीचे आ रहे हैं तो मैक्स टू मैक्स हो सकता है हम पैंसठ पाँच सौ तक आए, वहां पे आप एक लॉन्ग बिल्ड कर सकते हो ऊपर के अपसाइड की, क्योंकि हम अभी अप ट्रेंड में ही हैं, तो अप ट्रेंड में उस ईएमए का रीटेस्ट एक अच्छी बुलिश साइन होती है एंट्री के लिए, ठीक है।
अगर आपको यहाँ पर डाउन ट्रेंड में संकेत लगता है, अगर ये टूट जाता है, मान लो नीचे का ही ऐसे लेना छोटा सा टूट जाता है, तो आप तुरंत फ्लिप होके शॉर्ट कर सकते हो मार्केट को। शॉर्ट कहाँ तक करोगे आप, इसको एक घंटे की कैंडल में लेना और एक घंटे में नीले वाले एरिया पे और व्हाइट वाले एरिया यानी चौंसठ हज़ार डॉलर तक का शॉर्ट मार सकते हो आराम से, ठीक है। तो इस तरीके से मार्केट को खेलना होता है। अभी पंद्रह मिनट में टूटती हुई नजर आ रही है ये एरिया, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है हमारे लिए कि ये व्हाइट वाली लाइन जो है सस्टेन करे, ठीक है। तो व्हाइट वाली लाइन अभी पैंसठ पाँच सौ छः के अराउंड है, ठीक है। तो वो हमें सस्टेन करती हुई दिखनी चाहिए, वो नहीं करेगी तो फिर हमें ये एरिया दिख रहा है सिक्सटी फोर एट हंड्रेड का, उसके बाद हमें यहाँ पर सिक्सटी थ्री नाइन हंड्रेड का एरिया दिख रहा है, ठीक है। तो ये दोनों एरियाज हैं जो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे ethereum की, क्योंकि वो भी एक इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर के अराउंड है। इसमें हम लोग डेली की बात कर लेते हैं। डेली में मैंने आप लोग को एक एरिया बताया हुआ है, सिंपल सा एरिया है, उसका हम लोग अपर तो टच कर दिया, लेकिन अभी भी बहुत बहुत अब बाकी है, मतलब ऊपर जाना, अभी ईटीएच सही से ऊपर नहीं गया है, ठीक है। अगर मैं आपको याली चार्ट बताऊँ तो मैंने आप लोग को ट्रेड दी थी, क्लियर कट ट्रेड दी थी, बहुत सिंपल थी। अभी एक हफ्ते पहले की ट्रेड है, मैंने इस तरीके की ट्रेड आपको समझाई थी, भाई ग्रीन बॉक्स का रिटेस्ट मिले लॉन्ग कर देना, ठीक है। पहली बार मैं आपको यहाँ पे इतनी प्यार से आए थे हम लोग, ऊपर गए, रिटेस्ट मारा, ठीक है, आराम से ऊपर जाते रहे, ठीक है। आपको मूव कितना मिल गया, कितना मूव मिल गया मिनिमम बताओ ना, इस इस रिट्रेसमेंट में हमें छः परसेंट का मूव ethereum में ही मिल गया। अभी भी ethereum बुलिश है और ethereum तब तक बुलिश रहेगा जब तक ईटीएच बीटीसी के पेयर में स्ट्रांग है, ठीक है। तो देखो ईटीएच बीटीसी के पेयर में अभी भी रुका हुआ है, अच्छा ही लग रहा है देखने में। डेली की कैंडल्स में अगर हम देखें तो यहाँ पर अपसाइड है, एक वी शेप का स्ट्रक्चर बना है, रिक्लेम कर लेगा इस लाइन को, तो मेरे ख्याल से इसके ऊपर जाने पर हमें यहाँ पर अच्छी लॉन्ग की अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी। मैं फ्लिप करना चाहूँगा बुलिश साइड में अभी के लिए, क्योंकि यहाँ पर मार्केट मेजॉरिटी ऑफ चीज़ों को क्लियर कट कर चुकी है। अब हमारे पास 68,200 का लेवल बचा है, 70,081 का लेवल बचा है, उसके बाद 73,800 का लेवल बचा है। ये तीन लेवल बचे हैं जिनको अगर हमने क्लियर कट कर दिया तो एक दो बिलियन डॉलर के शॉर्ट्स लिक्विडेट हो जाएंगे, जो कि इंपॉर्टेंट बात हो जाती है कभी कभी, ठीक है। Fear and greed index greed 63 पे आ गया, ये थोड़ी सी खतरनाक बात है जो अच्छी बात नहीं है। लेकिन जनरली क्या होता है, ग्रीड की टेरिटरी को हम इससे ट्रेडिंग नहीं ले सकते, ठीक है। जो भी लोग आपको ये बताते हैं कि इसको देख के ट्रेड करो, कभी मत करना। ये एक सेटलमेंट चीज़ है जो बाद में at the end of the day settle होती है, तो इसको लेकर ट्रेड नहीं लिया जाता कभी, ठीक है। इसके बावजूद अगर हम बात करें ईटीएफ के फ्लोज को देखें तो यहाँ पर 10 सितंबर से लेकर अभी अगर हम तो देखें 27 सितंबर का, तो वहाँ पर 494 मिलियन का जो है इनफ्लो आया हुआ है, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। 365, 105, 136, ये इनफ्लो बहुत पॉजिटिव है, बहुत बढ़िया है। लेकिन एक चीज़ समझो, लास्ट टाइम जब हम लोग 70 के 69 के के अराउंड आए थे तब भी इनफ्लो ज़्यादा ही आ रहा था। तो जनरली अभी तक जो हुआ है, मैंने जो नोटिस किया, मुझे बताना अगर मैं गलत हूँ, कि इनफ्लो टॉप के अराउंड बहुत ज़्यादा आ रहा है। मतलब जब जब रिटेलर्स, जब लोग जानते हैं कि भाई ईटीएफ को में bitcoin को बाय कर लें तो लोग बेचारे फंस जा रहे हैं, मतलब मेजॉरिटी ऑफ क्वांटिटी में आते हैं बाय करने और वो बेचारे वहीं पे फंस जाते हैं। अब देख लेते हैं ज़रा ईटीएच का इनफ्लो की क्या बात है। ईटीएच का इनफ्लो अट्ठावन मिलियन आया जो कि पॉजिटिव है। सबसे ज़्यादा चौबीस सितंबर को आया था पैंसठ बासठ मिलियन का, उससे पहले तो हमें कोई भी पॉजिटिव ईटीएच का इनफ्लो दिख ही नहीं रहा है, ठीक है। इसके बाद देखें सत्ताईस सितंबर को ही हमें दिखा है सेकंड हाईएस्ट ईटीएच इनफ्लो, तो ईटीएच को लेकर लोग थोड़ा पॉजिटिव हो रहे हैं, ये एक अच्छी चीज़ है। इसके अलावा अगर आपने अभी तक बिट हमारी चैनल को टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना। आप लोग के लिए एक अनाउंसमेंट है कि जो भी प्रीमियम प्रो ट्रेडर्स ग्रुप था वो फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोग के लिए लॉन्च कर दिया गया है। बिंगेक्स यूजर्स के लिए ये भी है और ब्लोफिन यूजर्स के लिए भी है। जो लोग बिंगेक्स में हमारे रेफरल इस लाइन लिंक से अकाउंट बनाते हैं वो डिपॉजिट एंड ट्रेड करें सौ डॉलर से मिनिमम, और उसके बाद हमें अपनी बिंगेक्स यूआईडी इस बॉट पर सेंड कर दें। ये पोस्ट पूरी लिखी हुई है और पिंड पोस्ट पर चले जाना, प्रीमियम में ऐड किया जाएगा। जिन्हें जानना है प्रीमियम में कौन कौन सी कॉल दी गई, तो रिसेंटली हमने एस टी आर के दी थी, रिसेंटली हमने हाईफाई दी थी, रिसेंटली हमने मायरो की कॉल दी, मायरो भी अप है। हमने यहाँ पर रिसेंटली डोज कॉल दी थी, पेपे कॉल दी थी, ये सब कॉलें वहाँ पर दी थी। ब्लोफिन यूजर्स भी सेम यही करें, हमारी रेफरल लिंक से साइनअप करने के बाद हमें वहाँ पर अपनी ब्लोफिन आईडी ऑप्टिनेक्स पर भेज दें। प्रीमियम के फायदे ये हैं, daily call signal, daily new altcoin chart, free of cost होने वाला, कोई पैसा नहीं है, बस आपको अपने फंड में जहां भी ट्रेडिंग करते हो उसको बिंगेक्स पे लाके ट्रेड करना है और वॉल्यूम क्रिएट करना है। फॉर एनी क्वेरी मैसेज यहां पर कर सकते हो। This group is for free, no money needed, sign up from link and enjoy profits, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी। इसके अलावा पब्स की बात कर लें तो पब्स में मुझे अच्छा लग रहा है इस जगह पर, क्योंकि पब्स में फाइनली अवेकन हो गया है और बड़ी बड़ी वॉलेट्स में ट्रांजैक्शन हो रहा है। अगर हम लोग इसमें टेन थाउजेंड डॉलर से ज़्यादा की देखें तो यहाँ पर चौदह हज़ार की वॉलेट ने बाय किया है, यहाँ पर कुछ लोगों ने सेल भी किया है, तभी तो ऑब्वियसली ये उठा नहीं है, विक बनी हुई है। लेकिन अगर हम लोग रिसेंट के डेज में देखें तो बड़े बड़े ट्रांजेक्शन में बायस भी इसके हो रहे हैं। जब तक इतनी बड़ी वॉल्यूम देखो थर्टी थाउजेंड डॉलर का कोई बाय किया हुआ है। इस वॉलेट को हम लोग ज़रा चेक कर लेते हैं कौन है ये, लेट्स सी, इसको देखना ज़रूरी है, देख लेते हैं एक बार, एक बार देख लेते हैं इसकी वॉलेट में आखिर है क्या। तो जब हम लोग इसकी वॉलेट में जाते हैं तो हमें यहाँ पर दिखता है कुछ भी नहीं दिख रहा है, हमें इसकी वॉलेट में कुछ भी नहीं दिख रहा। तो इसने शायद अपने मे बी इसने अपने पप्स जो हैं वो उधर कहीं भेज दिए हैं या फिर कहीं पर रख लिए हैं, ठीक है। तो ओवरऑल इस तरीके से आप चेक कर सकते हो कि कौन सी बड़ी वॉलेट इसको बाय कर रही है आपके कॉइन्स को। जैसे ये वॉलेट आपकी है जिसने यहाँ पर 2000 डॉलर का लिया था और दो हज़ार बाईस सौ का बेचा, ये तो कोई वॉलेट नहीं है। बड़ी वॉलेट्स को ऐसे आप आके टेस्ट कर सकते हो कि पैंसठ हज़ार का इसने देखो पैंतीस हज़ार डॉलर का बाय किया था, तो इसकी वॉलेट को भी हम लोग ट्रैक कर सकते हैं, देख सकते हैं कि भाई क्या किया है इसने अपने पूरे फंड का, ठीक है। देखना पड़ेगा एक बार, ये इकतीस हज़ार डॉलर है, इसने तो रखा होगा शायद इसमें पप्स में अपना पैसा, शायद इसमें हमें दिख जाए, लेकिन अभी इसमें भी शो नहीं कर रहा है, ठीक है, शो नहीं कर रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं। यहाँ पर देख लेते हैं, हम्म, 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 नहीं, लोग क्या करते हैं यार, जनरली बाय करके फ्लिप करते हैं। हो सकता है ये उनमें से कोई हो जो उन्होंने फ्लिप करा है किसी और कॉइन को लिया। तो ये पूरी मोटा मोटा अपडेट थी मार्केट की, अगर आप लोग को अच्छी लगती है। इसके अलावा ओपन इंटरेस्ट और सीवीडी की भी बात कर ही लेते हैं लगे हाथ। अगर हम बात करें चार घंटे के टाइम फ्रेम में तो हमें यहाँ पर हायर हाइज तो बनते दिख रहे हैं प्राइस में, और हमें सीवीडी में ओपन इंटरेस्ट में भी हायर हाइज देखते मिले। हमें फ्यूचर्स में उतनी इंक्रीज नहीं देखने को मिली जितनी यहाँ पर स्पॉट में देखने को मिल रही है, which is a good sign for me at least, ठीक है। सीवीडी स्पॉट में बढ़ रहा है, ये एक अच्छी चीज़ है रादर देन फ्यूचर्स, ये एक अच्छी चीज़ है, ठीक है। फ्यूचर्स में उतना स्टीपनेस नहीं दिख रही है जितनी हमें यहाँ पर अचानक से उठते हुए इसमें दिख गई, ठीक है। यहाँ से अगर हम देखें तो यहाँ से बहुत तेज़ी से उठा है, यहाँ से सीवीडी बहुत तेज़ी से उठा है स्पॉट का। That is a good thing कि भाई bitcoin को स्पॉट में बाय किया जा रहा है, ये एक अच्छी चीज़ है, ठीक है। Thank you so much for watching this video. I hope कि आप लोग को वीडियो अच्छी लगी। अगर अच्छी लगती तो प्लीज़ वीडियो लाइक करिएगा, टेलीग्राम ज्वाइन करिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.